यस, गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो? अच्छे, फाइन, गुड। पर बेटा आप लोग है ना काम करके नहीं बता रहे हैं, जितना भी वर्क भेज रहे हैं ना, आप वीडियो देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं हमें कैसे पता चलेगा? इसलिए आप अपना वर्क प्रॉपरली करिए और फिर सेंड कीजिए, ठीक है ना बेटा? एक दिन में, दो दिन में, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना? देखिए तो हम बेटा पिछली क्लासेस में बात कर चुके थे किसके बारे में, अम्ल और क्षार के बारे में बात कर चुके थे। और अम्ल क्षार के सबसे पहले हमने क्या पढ़े थे, उनके गुण पढ़े थे, पढ़े थे ना, प्रॉपर्टीज पढ़ी थी। फिर अम्ल क्षार की परिभाषा किसके अनुसार, अरीनियस के अनुसार पढ़ा था हमने, पढ़ा था ना कि अम्ल किसे कहते हैं, तो वे पदार्थ जो H प्लस आयन देते हैं अम्ल कहलाते हैं, और वे पदार्थ जो OH माइनस आयन या हाइड्रोक्सिल आयन प्रदान करते हैं क्षार कहलाते हैं। ये बात करी थी। फिर उसी अरीनियस में हमने बात करी थी प्रबल अम्ल प्रबल क्षार, है ना, दुर्बल अम्ल दुर्बल क्षार, ये सब बात करी थी ना हमने उसमें। यस। फिर उसके बाद ये यहाँ तक हो गया था अपना किसके अकॉर्डिंग, अरीनियस के अकॉर्डिंग। लेकिन फिर हमने बात करी थी उदासीनी अभिकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं, बताओ किसे कहते हैं उदासीन, उदासीनीकरण अभिक्रिया, उदासीन अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो वे अभिक्रियाएँ जिसमें अम्ल व क्षार अभिक्रिया करके लवण और जल का निर्माण करते हैं, क्या कहलाएँगे, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। उदाहरण अपने पास था ही, है ना। फिर हमने इसमें पिछली वीडियो में चैप्टर नंबर सिक्स में हमने बात कर ली थी, करी थी ना इसके बारे में, प्रबल अम्ल प्रबल क्षार की वीडियोज आपको सेंड करे थे हमने, ठीक है ना। यहाँ पर भी हमने डेफिनेशन पढ़ी थी अभी पिछली वीडियो में। आखिर बात यह है कि अरेनियस की संकल्पना हमने पढ़ ली अम्ल और क्षारों के लिए, लेकिन इसके बावजूद भी और कई वैज्ञानिकों ने, कई केमिस्टों ने अपनी अपनी थ्योरी दी। तो क्यों दी? इसका मतलब कि भाई ये सब पर लागू नहीं हुई, तभी तो आगे वाली थ्योरी दी इन्होंने। या तो जैसे अरेनियस की संकल्पना उन अम्लों और क्षारों के लिए उपयुक्त थी जिनमें क्या थे, H प्लस आयन और OH माइनस आयन। क्या थे बेटा जिनमें H प्लस आयन और OH माइनस आयन होते हैं, उनके लिए तो ये क्या थी, वैलिड थी, लागू थी। लेकिन जिनमें हाइड्रोजन नहीं पाया जाता या जिनमें हाइड्रोक्सिल आयन नहीं पाया जाता है, उनको हम कैसे पता करेंगे कि वो अम्ल है या क्षार है, ठीक है। जैसे मान लीजिए HCl है तो उसमें H प्लस आयन है तो पता लग गया भाई एसिड है। H2SO4 है तो पता लग गया एसिड है क्योंकि H प्लस आयन है, है ना। NaOH है तो OH माइनस आ रहा है तो हमें पता लग गया कि वो क्या है, बेस है। लेकिन अब आपसे कहूं मैं कि CO2 है, कार्बन डाइऑक्साइड, बताओ ये एसिड है या बेस है? अरे सर ये तो बताना मुश्किल है। क्यों, क्यों बताना मुश्किल है? क्योंकि ना तो इसमें H प्लस आयन है और ना ही इसमें क्या है, OH माइनस आयन है क्या इसमें? देखो देखो बेटा CO2 carbon dioxide है, इसमें कहीं भी हाइड्रोजन आयन है क्या? है? नहीं है। और इसमें कहीं पे भी OH माइनस आयन है क्या? हाइड्रोक्सिल आयन है क्या? नहीं है। इसका मतलब अब ये कैसे पता करेंगे कि ये अम्लीय है या क्षारीय है? तो ये तो एक समस्या हो गई भाई। तो इस समस्या से उबरने के लिए जो और नए वैज्ञानिक थे, जिनका नाम था ब्रांस्टेड एंड लॉरी, इन्होंने मिलकर के एसिड और बेस को, अम्ल को और क्षार को क्या किया? एक्सप्लेन किया, वर्णन किया और बताया। ठीक है।